Hey guys, welcome everyone. कैसे हैं आप सब? बढ़िया बढ़िया होंगे ऐसे मैं उम्मीद करता हूँ। आज हम बात करेंगे census और सैंपल इन्वेस्टिगेशन के बारे में कि census क्या होते हैं या पॉपुलेशन जैसे कहें या यूनिवर्स कहें वो क्या है और सैंपल क्या है, क्यों ज़रूरी है सैंपल और क्या क्या ध्यान रखना होता है सैंपल लेते वक्त और उसके अंदर कौन कौन से मेथड जो वो है और कौन से मेथड जो वो अच्छे हैं कौन से बुरे हैं, हर मेथड की क्या अच्छाई है क्या बुराई है, क्या उस मेथड के अंदर ध्यान रखना है, ये सारी बातें हम करने वाले हैं। ये टॉपिक जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टेट्स के लिए। उसका रीज़न ये है क्योंकि स्टडी जो है वो आप पूरी चीज़ें चेक नहीं कर सकते, समझिएगा। जैसे आदमी का ब्लड चेक करना है तो आप ऐसा तो कर नहीं सकते कि सारा ब्लड निकाला और फिर चेक किया कि कैसा है ब्लड, कोई दिक्कत विक्कत तो नहीं है, और फिर चेक करके दो दिन के अंदर और फिर रिपोर्ट वगैरह पूरी तैयार करके फिर आपने कहा कि अब इसको ह्यूमन बॉडी के अंदर वापस डाल देते हैं, तो उस चक्कर के अंदर आदमी निपट जाएगा। समझ पा रहे हैं बात? तो यूनिवर्स का मतलब क्या है कि जो सारे आइटम्स हैं उन सबको मिला के जो है वो क्या बनता है कि यूनिवर्स या एक पॉपुलेशन। कई जगह यूनिवर्स पे भी स्टडी हो सकती है, पॉपुलेशन पे भी हो सकती है। लाइक एक कॉलेज के अंदर हम स्टूडेंट्स पे स्टडी कर रहे हैं तो उस केस के अंदर हो सकता है कि हम कॉलेज के अंदर मान लीजिए टू थाउजेंड स्टूडेंट है तो हम पूरे दो हज़ार स्टूडेंट के ऊपर अपनी स्टडी जो वो कंडक्ट कर लेते हैं, कर सकते हैं। या फिर हमें जैसे इलेक्शन के अंदर मान लीजिए कोई पर्टिकुलर स्टेट है राजस्थान, उसके अंदर हमें पता करना है कि भाई क्या स्थिति रहने वाली है, तो पूरे राजस्थान के सारे लोगों से तो हम जाके डाटा कलेक्ट नहीं कर सकते, उन पूरों के ऊपर तो स्टडी कर नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा कॉस्ट लगेगी। तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, कुछ को सेलेक्ट करते हैं और उनके ऊपर स्टडी करते हैं। या फिर आप सीधे तौर पे देखें तो ब्लड के लिए जब भी आप, भगवान ना करे आपको ब्लड जांच की ज़रूरत पड़े, लेकिन जब भी ब्लड चेक करवाने आप जाते हैं या किसी रिलेटिव के साथ जाते हैं तो उस केस के अंदर आप देखते हैं कि वो सुई लगा के एक इंजेक्शन भर ब्लड है जो निकालते हैं और उसके बाद में वो पूरे ब्लड के बारे में रिपोर्ट दे देते हैं कि भाई इनका ब्लड ऐसा है, उसके अंदर हीमोग्लोबिन ये है वगैरह वगैरह, आयरन ये है, पता नहीं क्या क्या चीज़ें जो भी है वो बता देते हैं उस ब्लड के ब्लड के हिसाब से। समझ पा रहे हैं बात? तो पूरे ब्लड को अगर बाहर निकाल के चेक करें तब तो वो क्या है, पूरी पॉपुलेशन की स्टडी, पूरे यूनिवर्स की स्टडी या पूरे census की स्टडी, ये तीनों एक ही नाम है। अगर हम उसमें से कुछ पार्ट जो निकाल के उसके ऊपर अपनी स्टडी जो वो कंडक्ट कर रहे हैं तो वो हमारे लिए क्या है, सैंपल है।
सैंपल का अगर हम डेफिनेशन देखें तो सैंपल क्या है? सैंपल पॉपुलेशन का या यूनिवर्स का या census का वो पार्ट है जिसके अंदर जो यूनिवर्स के या census के या पॉपुलेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स है वो होते हैं। हो सकता है आपने सैंपल ऐसा सेलेक्ट किया हो जिसके अंदर जो पॉपुलेशन में जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो इस सैंपल के अंदर ना हो, तो उस केस के अंदर आपका सैंपल बेकार है, वो ऐसा सैंपल खराब सैंपल के अंदर आएगा। एक अच्छा सैंपल वो है जिसके अंदर जो जो पूरे पॉपुलेशन के अंदर, जो पूरे यूनिवर्स के अंदर जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो सारे के सारे बताए। मतलब पूरे ब्लड के अंदर कितना हीमोग्लोबिन वगैरह था, पूरी बॉडी के अंदर जो ब्लड है उसके अंदर कितना हीमोग्लोबिन है, अगर वो सैंपल जो है वो ये बता पा रहा है तो उस केस के अंदर हम सही है। क्या सर हम सैंपल के साथ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी ला सकते हैं क्या? अब खुद ही सोचिए कि भाई 2000 स्टूडेंट है, 2000 स्टूडेंट से पूछ के आप एक निर्णय ले और एक आप 2000 की जगह 200 स्टूडेंट से पूछ के निर्णय लें, क्या आप 100 परसेंट अपने जो है वो रिजल्ट बता पाएंगे क्या? क्या अपना आप 100 परसेंट एक्यूरेटली बता पाएंगे क्या? नहीं, अप्रोक्सीमेटली बढ़ता ही जाता है। आप जब इलेक्शन होते हैं तो उस केस के अंदर भी इलेक्शन के जस्ट बाद में जो पोल आते हैं, न्यूज़ चैनल वाले जो पोल निकालते हैं, उसके अंदर भी वो क्या करते हैं, सीटें कैसे बताते हैं कि भाई 250 टू 270 के बीच में इन इस पार्टी की रहेगी, इस पार्टी की 150 से 160 के बीच में रहेगी, तो अप्रोक्सीमेशन चलता है। क्लियर है? तो हमारा यही टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि स्टेट्स के अंदर जो भी स्टडी होगी वो या तो census पे होगी या सैंपल पे होगी, तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। एरर भी स्टेट्स के अंदर वैसे बहुत सारे एरर होते हैं, बहुत सारे टाइप के एरर होते हैं, लेकिन मेनली जो पढ़े जाते हैं वो sampling एरर और नॉन sampling एरर, कि ऐसे एरर जो गलत सैंपल लिया उसकी वजह से हुए, और ऐसे एरर मतलब आपकी जो स्टडी थी जो आपने किया उसके ऊपर जो भी जांच पड़ताल, उस जांच पड़ताल के नतीजे गलत हो सकते हैं। उसके दो कारण हो सकते हैं कि या तो sampling एरर या नॉन sampling एरर, कि या तो आपने सैंपल गलत लिया उस वजह से आपके रिजल्ट जो वो ख़राब आए। मान लीजिए जो पेशेंट था उसके अंदर हीमोग्लोबिन सही था, लेकिन आपकी रिपोर्ट जो है वो उसके अंदर आया कि हीमोग्लोबिन के उसके अंदर कमी है। अब इसके दो कारण हो सकते हैं कि या तो आपने सैंपल जो उठाया उसके अंदर जो है वो सैंपल सही नहीं उठाया, और सैंपल जो बता रहा है कि हीमोग्लोबिन कम है, ये सैंपल सही सेलेक्ट नहीं होने के कारण आपने का ये रिजल्ट जो वो गलत आ रहा है। और या हो सकता है कि कोई और भी एरर हो सकते हैं, जैसे हम नॉन sampling एरर कहते हैं भाई जैसे कैलकुलेशन सही नहीं की, मशीन सही नहीं थी, ऐसा कुछ भी हो सकता है, तो वो नॉन sampling एरर के अंदर क्लासीफाई होगा। क्लियर है? टाइप ऑफ स्टडी दो तरीके की होती है, एक तो census स्टडी या पॉपुलेशन स्टडी या यूनिवर्स की स्टडी पूरे की कहते हैं, या फिर सैंपल या इसे स्टेटिस्टिक्स कहा जाता है। सैंपल की जो स्टडी की जाती है उसे हम क्या कहते हैं, स्टेटिस्टिक्स कहा जाता है। census के जो भी आप कैलकुलेशन करोगे उनको क्या कहे जाएंगे, पैरामीटर।
मतलब समझिए, अगर 2000 स्टूडेंट है, ये 2000 स्टूडेंट है और इसमें से ये पूरा पॉपुलेशन हो गया, ये मान लीजिए पूरा पॉपुलेशन कोई कॉलेज की स्टडी कर रहे हैं जिसमें 2000 स्टूडेंट है। हम चेक करना चाहते हैं कि भाई जो मंथली इनकम उनकी क्या रहती है। क्लियर है? 2000 स्टूडेंट की एक कॉलेज की मंथली इनकम जो है वो मंथली पॉकेट मनी 2000 स्टूडेंट्स की क्या रहती है। हमने 2000 में से क्या किए, 200 स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया और उनके ऊपर स्टडी की, तो ये हमारा क्या हो गया, एक तरीके से सैंपल हो गया। अगर हम पूरे पॉपुलेशन की स्टडी करते और उसका मीन निकालते, उसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते, जो हम आगे देखेंगे, तो ये सारे क्या कहलाएंगे, ये क्या है पॉपुलेशन के, इनको हम क्या कहते हैं पैरामीटर्स। इनको क्या कहते हैं पैरामीटर्स। यहीं पर अगर हम सैंपल के यही मीन निकालें, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालें, तो इनको हम क्या कहेंगे स्टेटिस्टिक्स। समझ पा रहे हैं बात? इसे हम क्या कहेंगे स्टेटिस्टिक्स। होपफुली मेरी बात समझ आ रही है आपको कि भाई जो टोटल मिला के सारे आइटम का जो समेशन है वो क्या है, एक तरीके से आपका पॉपुलेशन है या यूनिवर्स है, और उसका वो पार्ट जिसके अंदर पॉपुलेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो अवेलेबल है वो आपका क्या है, एक सैंपल है। टाइप्स ऑफ यूनिवर्स, यूनिवर्स कितने तरीके हो सकते हैं, मतलब टोटल मिला के आइटम जो है उनका समूह जो है उसको हम कितने तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं। अगर नंबर ऑफ यूनिट्स के हिसाब से देखें तो वो हो सकता है कि फाइनाइट हो, हो सकता है कि इनफाइनाइट हो। फाइनाइट का मतलब वो गिनने लायक हो, मतलब जिन्हें हम गिन सकते हैं ऐसी सिचुएशन में हो, या इनफाइनाइट जिसे हम नहीं गिन सकते। फाइनाइट मतलब जैसे आपको कॉलेज के स्टूडेंट के ऊपर स्टडी करनी है, कॉलेज के अंदर दो सौ, दो हज़ार स्टूडेंट है, तो ये क्या है गिनने लायक है, ये क्या हो गया फाइनाइट स्टडी हो गया। क्लियर है? या फिर जैसे इंडिया की पॉपुलेशन के ऊपर कोई स्टडी करनी है तो वो भी एक तरीके से फाइनाइट है, उससे भी हम गिन सकते हैं। लेकिन आपकी कोई स्टडी आप कर रहे हैं जिसके ऊपर तारे कितने हैं उनके ऊपर स्टडी कर रहे हो, तो उस केस के अंदर तारे जो वो आप गिन नहीं पाते तो वो क्या हो जाएगी, इनफाइनाइट हो जाएगी। या फिर सर के बाल जो है वो काउंटेबल नहीं है तो उस केस के अंदर वो भी क्या हो जाएगा, एक तरीके से इनफाइनाइट हो जाएगा। अब कोई आप इस तरीके से ना कहें कि सर नहीं हम कर सकते हैं, तो वो एक्सेप्शनल सिचुएशन में कोई अब जिद करके बैठ जाए, दशरथ मांझी ही बन जाए तो वो कर सकता है। तो फाइनाइट का मतलब क्या है, जिसके अंदर यूनिवर्स के टोटल आइटम जो है उनको हम काउंट कर सकते हैं, वो हमारे लिए क्या हो जाएगी, फाइनाइट यूनिवर्स। जिसके अंदर क्या है, टोटल आइटम्स जो है वो क्या है, काउंटेबल है। भाई स्पेलिंग में थोड़ी बहुत इधर उधर हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा ना, क्योंकि हो सकता है कभी कभी ऐसा क्लियर है? अगर आप एग्जिस्टेंस ऑफ यूनिट्स के हिसाब से अगर यूनिवर्स को देखेंगे या पॉपुलेशन को देखेंगे तो दो तरीके हो सकते हैं, रियल या हाइपोथेटिकल। रियल के अंदर क्या होता है, जो आइटम होते हैं वो एक्चुअल के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। जैसे भारत की जनसंख्या वो क्या है, एक्चुअल में एग्जिस्ट करते हैं, भारत के लोग हैं वो एक्चुअल में है, अवेलेबल है। क्लियर है? या फिर कॉलेज के स्टूडेंट जो कि एक्चुअल में अवेलेबल है, या फिर भारत की गाड़ियाँ जो कि एक्चुअल के अंदर अवेलेबल है, उनके ऊपर कोई स्टडी कर रहे हैं तो आप। सर तो फिर हाइपोथेटिकल कौन से हो जाते हैं, ऐसे कौन से होते हैं जो एक्चुअल में अवेलेबल ही नहीं होते हैं, कि एक कॉइन को हम एक हज़ार बार टॉस करेंगे तो नतीजे क्या आएंगे, हेड आएंगे या टेल आएंगे। अब ये जो है ये क्या है, एक तरीके से हाइपोथेटिकल है, एक्चुअल में तो पता नहीं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, हाइपोथेटिकली पता कर रहे हैं कि क्या होंगे, और उनको मिला के आप उन सारे आइटम को, उन सारे कॉम्बिनेशन को मिला के आप क्या करवा कर रहे हैं, अपनी पॉपुलेशन को या यूनिवर्स को बना रहे हैं, सारे आइटम का समूह बना रहे हैं, तो वो उस केस के अंदर उसे क्या कहा जाएगा, हाइपोथेटिकल। क्लियर है? जहां पर आइटम जो है वो items of population exist in real, वो अगर सच में अवेलेबल है तो उस केस के अंदर हम उसे क्या कहेंगे, रियल, अदरवाइज वो क्या कहलाएंगे, हाइपोथेटिकल। अब हमारे पास दोनों तरीके हैं ऑप्शन कि भाई जैसे 2000 स्टूडेंट है तो हम चाहें तो 2000 स्टूडेंट सबसे डाटा कलेक्ट करें, अगर हम चाहते हैं कि भाई उनकी मंथली इनकम एवरेज जो है वो क्या रहती है, अगर हम ये स्टडी करना चाहते हैं तो उस केस के अंदर हमारे पास एक तो ऑप्शन है कि हम क्या करें, 2000 स्टूडेंट जो है वो पूरों की स्टडी, पूरों से जाके जो भी है सारे के सारे स्टूडेंट से जाके उनसे मंथली इनकम जो वो पूछे, उनका लिखे और उनका एवरेज निकालें। क्लियर है? या फिर हमने उसमें से क्या किया, 2000 में से 200 स्टूडेंट सेलेक्ट किए, भाई हर क्लास से 10-10% जो सेलेक्ट कर लिए, तो ये 200 स्टूडेंट हो गए। और हमने इनसे जाके पूछा कि भाई आपकी मंथली इनकम पॉकेट मनी क्या रहती है, उन्होंने अपने को बताया और उसके हिसाब से हमने क्या कर दिया, मान लीजिए उनकी मंथली इनकम उन 200 स्टूडेंट के हिसाब से 6000 रुपये पर मंथ आ रही है, तो हमने क्या कहा कि भाई कॉलेज के पूरे कॉलेज के स्टूडेंट्स की जो है मंथली इनकम जो है वो 6000 पर मंथ आ रही है। तो एक तो है कि पूरे 2000 स्टूडेंट से पूछें और एक है कि हम क्या करें उसमें से कुछ जो है उनको सेलेक्ट करके उनके हिसाब से निर्णय लें। आप समझिएगा, आप खुद सोचिएगा कि census जो है वो इंक्वायरी कब पॉसिबल है। भाई अगर जैसे भारत की इलेक्शन है और उसके बारे में आप कुछ पता करना चाहते हैं, पूरे भारत से तो आप जाके पूछ नहीं सकते ना, आपके पास इतना टाइम है ना आपके पास इतना कॉस्ट है। क्लियर है? तो उस केस के अंदर तो क्या करेंगे, सैंपल करेंगे। लेकिन कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जो जिस आइटम जो है वो काउंटेबल है, और काउंटेबल ही नहीं सॉरी, जो अफोर्डेबल है, मतलब उतनों पे आप जाके हम पर्सनली उनसे बात करके उन आइटम के बारे में पूरे तरीके से पता कर सकते हैं। तो उसी केस के अंदर हम census इंक्वायरी पे जाएंगे, क्योंकि census इंक्वायरी का मतलब क्या है कि पॉपुलेशन के अंदर जितने आइटम उन सारे आइटम को हम चेक कर रहे हैं। समझ पा रहे हैं? census इंक्वायरी का मतलब क्या है कि यहाँ पर जितने आइटम हैं उन सारे आइटम को हम क्या कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं। क्लियर? तो ऐसी स्थिति के अंदर हमें सीधी सी बात है कि आइटम इतने ही होने चाहिए कि हम सब तक पहुंच पाए। तो census इंक्वायरी के बारे में बात करें तो मीनिंग क्या है, इसके अंदर क्या करेंगे हम, एवरी पर्सनल यूनिट जो है उसको हम ऑब्जर्व करेंगे, उसको हम कंसिडर करेंगे। कंप्लीट एनुमरेशन या फिर इसे census इन्वेस्टिगेशन कहते हैं। कंप्लीट एनुमरेशन मतलब कि पूरी तरीके से जांच है। क्लियर? census इन्वेस्टिगेशन इसको कहा जाता है। सूटेबल कहाँ है ये, अब समझिएगा सूटेबल कहाँ है। देखिए दो वर्ड आप आगे भी सुनेंगे, होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस। होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस क्या होता है? होमोजीनियस मतलब क्या हो गया, होमोजीनियस मतलब क्या है, where all data are identical. मतलब जैसे हाइट देख रहे हैं तो आप सारे स्टूडेंट्स की हाइट देख रहे हैं। क्लियर है? हेट्रोजीनियस क्या है, इसका जस्ट ऑपोजिट, जहां पर सारे आइटम जो है वो आइडेंटिकल नहीं है। मतलब कुछ जो है वो डाटा क्या है स्टूडेंट्स की हाइट है, कुछ स्टूडेंट्स का वेट है और कुछ डाटा जो है वो स्टूडेंट्स की इनकम है। ये तो हो गया होमोजीनियस, जहां पर सारे जो है वो डाटा एक जैसे हैं, तब तो हो गया होमोजीनियस, जहां जैसे हम क्या कहते हैं यूनिफॉर्म। और हेट्रोजीनियस मतलब जहां पर अलग अलग कैरेक्टर जो है वो डाटा के अवेलेबल है। तो होमोजीनियस जब है तब तो हम क्या कर सकते हैं, उसमें से सैंपल जो वो ले सकते हैं और चेक कर सकते हैं। लाइक मेरे ब्लड के अंदर मान लीजिए कुछ ब्लड जो अलग टाइप का, कुछ ब्लड अलग टाइप का, कुछ ब्लड अलग टाइप का, तो मैं क्या सैंपल लेके चेक कर सकता था क्या? नहीं, मुझे क्या पता मैंने जो सैंपल लिया उसके रिजल्ट और बाकी जो बॉडी के अंदर ब्लड है उसके जो रिजल्ट है वो अगर सेम नहीं होते, एक जैसे नहीं होते, तो उस केस के अंदर क्या सैंपल पॉसिबल होता है क्या? नहीं होता। समझ पा रहे बात? तो अगर आपके डाटा होमोजीनियस नहीं है तो उस केस के अंदर मतलब आपके डाटा हेट्रोजीनियस है, अलग अलग टाइप के, तब तो आपके पास पूरी ही स्टडी करनी पड़ेगी। अगर मेरे शरीर के अंदर 20-25 प्रकार के ब्लड होते हैं तो मेरे को सारे ब्लड की चेकिंग करवानी ही पड़ती है। क्लियर? लेकिन क्योंकि मेरे पूरे शरीर के अंदर एक ही टाइप का ब्लड है तो उस केस के अंदर मैं क्या कर सकता हूँ, सैंपल स्टडी कर सकता हूँ। अगर मेरे पास जो डाटा है वो सारे सारे डाटा एक जैसे है, मतलब सबके स्टूडेंट्स की हाइट हाइट ही है, तो उस केस के अंदर होमोजीनियस है तो मैं क्या कर सकता हूँ, सैंपल ले सकता हूँ। लेकिन कुछ डाटा हाइट के हैं, कुछ डाटा वेट के हैं, कुछ डाटा उनके इनकम के हैं। अब मैंने वहाँ सैंपल ले लिया, सैंपल के अंदर उनके इनकम इनकम आई, वेट उनका आया ही नहीं, हाइट उनकी आई नहीं, तो उस केस के अंदर फिर वो सैंपल जो है वो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। क्लियर है? तो census इंक्वायरी कहाँ ज़्यादा कारगर होती है, जहाँ पर डाटा आपके कैसे होते हैं, हेट्रोजीनियस, अलग अलग टाइप के होते हैं। समझ पा रहे हैं बात? क्योंकि अलग अलग टाइप के तो सबको लेना ही पड़ेगा, तो आपको कंप्लीट स्टडी करनी पड़ेगी। या फिर आपकी क्या है, हाई डिग्री ऑफ और एंड भी कह सकते हैं, high degree of accuracy required. अगर आपको एक्यूरेसी चाहिए बहुत ज़्यादा तो उस केस के अंदर आप क्या कीजिए, सारी सारे जो ब्लड है उसको चेक कीजिए। अगर आप हंड्रेड परसेंट चाहिए तो ब्लड का यहाँ से एग्जाम्पल नहीं बैठेगा। हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी, अगर आपका इन्वेस्टिगेशन ऐसा है, मान लीजिए पांच लोग हैं और पांच लोगों में से किसी एक ने क्या किया, चोरी की, तो उस केस के अंदर इन्वेस्टिगेशन कैसा होगा, पांचों लोगों से स्टडी करेंगे, क्योंकि आपको हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी चाहिए, आप किसी एक को सीधा विक्टिम नहीं बना सकते। क्लियर है? मेरिट्स इसके क्या है, मोर रिलायबल, मोर रिलायबल होना ही है। जब आप कंप्लीट जो है वो इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हो, कंप्लीट स्टडी कर रहे हो, तो आपके डाटा जो रिजल्ट है वो मोर रिलायबल होंगे और डिटेल इंफॉर्मेशन, समझिएगा यहाँ पर क्या होती है, डिटेल इंफॉर्मेशन मिलती है। आगे सैंपल के अंदर यहीं पर पढ़ेंगे हम इन डेप्थ, समझिएगा। यहाँ तो हम क्या कहते हैं, यहाँ हम क्या कह रहे हैं डिटेल इंफॉर्मेशन, वहाँ क्या कहेंगे इन डेप्थ। यहाँ पर क्या होता है पूरी, क्योंकि सारे चेक करें तो पूरी डिटेल के अंदर आपको स्टडी मिलेगी। वहां पर सैंपल के अंदर क्या होता है, छोटा सा टुकड़ा लेके, छोटा सा पार्ट लेके उसको स्टडी कर रहे हो तो आप स्टडी गहरी कर सकते हो। यहाँ पर स्टडी को गहरी नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास डाटा बहुत सारे हैं, तो आप गहरी नहीं कर सकते, लेकिन कंप्लीट कर सकते हो, मतलब आपकी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन आपके पास आएगी। लेकिन यहीं पर सैंपल होगा तो वहाँ पर क्या होगा, क्योंकि छोटा सा टुकड़ा है तो उसके ऊपर आप गहनता से जांच कर सकते हैं। मान लीजिए आपका सिलेबस जो है वो बहुत बड़ा है, तो उस केस के अंदर आप क्या, क्या कैसे करेंगे, डिटेल स्टडी करेंगे, भाई सबके सबको पढ़ना है। लेकिन आपके पास सिर्फ दो ही टॉपिक हो तो आप क्या करेंगे, उसकी इन डेप्थ स्टडी कर सकते हैं, मतलब गहराई से स्टडी कर सकते हैं। क्लियर? मेरिट्स क्या है, मोर एक्सपेंसिव, सीधी सी बात है कि भाई ज़्यादा टाइम लगेगा, ज़्यादा कॉस्ट लगेगा, ज़्यादा लेबर लगेगा, क्योंकि सारा चेक करने हैं। और इम्पॉसिबल, ये इम्पॉसिबल है ना, impossible in certain certain circumstances, बहुत सारी जगह पे ऐसा होता है कि जहाँ पर ये पॉसिबल नहीं होता है कि पूरे इंडिया पे आप कुछ रिसर्च कर रहे हैं तो उस केस के अंदर पूरे इंडिया के लोगों से मिल के उनसे बात करके उनके बारे में डाटा कलेक्ट करना नॉर्मली इम्पॉसिबल टाइप का सिचुएशन हो जाती है। या फिर आपकी यूनिवर्स जो है वो क्या है, इन्फानाइट है, जैसे तारों के ऊपर स्टडी करनी है, जब तारे ही गिनने लायक नहीं है तो आप उसको पूरे कंप्लीट उसकी स्टडी नहीं कर सकते। या फिर सर के बाल जो कि अनकाउंटेबल है तो उस केस के अंदर आप पूरी स्टडी जो वो नहीं कर पाएंगे।
क्लियर है? इसके जस्ट अगेंस्ट के अंदर क्या है, सैंपल इंक्वायरी। जब हमें सारे को नहीं करके, जैसे ये 2000 स्टूडेंट है, इस 2000 स्टूडेंट में से हमने क्या किए, सेलेक्ट किए मान लीजिए 200 स्टूडेंट्स और इनके ऊपर जांच कर रहे हैं, या फिर जैसे ये कंप्लीट ब्लड है, इसमें से एक छोटा सा पार्ट जो ब्लड का लिया और इसके ऊपर हम जांच कर रहे हैं, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, सैंपल इंक्वायरी। अब सैंपल इंक्वायरी जो है इसके अपने फायदे हैं, अपने इसके नुकसान है। मेरिट तो क्या है, सबसे पहले सेविंग भाई, क्योंकि अब आप छोटे से भाई पूरा ब्लड नहीं जांच रहे हैं, ब्लड का एक छोटा सा पार्ट जांच रहे हैं। क्लियर? 2000 स्टूडेंट से आप डाटा कलेक्ट करके उनके ऊपर स्टडी नहीं कर रहे हैं, 200 स्टूडेंट से कर रहे हैं, तो आपका टाइम बचेगा क्या? हाँ जी सर बचेगा। पैसा बचेगा क्या? बचेगा। सही समझ पा रहे हैं बात? लेबर बचेगा क्या? लेबर बचेगा। इन डेप्थ स्टडी कर रहे हैं। मान लीजिए आपको सिलेबस के अंदर 100 चैप्टर दिए जाए तो उस केस के अंदर आप 100 चैप्टर को सरसरी नज़र से देखेंगे। अगर आपके दो चैप्टर दिए जाए तो आप उन दो चैप्टर के बारे में डिटेल स्टडी जो वो कर सकते हैं। रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी इसकी वैसे सीधा तो नहीं कह सकते कि रिलायबल ही होगा, इसकी रिलायबिलिटी डिपेंड करता है बहुत सारे फैक्टर पे कि आपने सैंपल किस तरीके से लिए, कि आपका सैंपल सही तरीके से लिया गया या नहीं लिया गया। तो एक तरीके से ये रिलायबल भी होता है क्योंकि आज के टाइम के अंदर ज़्यादातर जो स्टडी है वो किसके ऊपर रहेगी, आपकी सैंपल स्टडी पे रहेगी। आप पूरे डाटा कलेक्ट करके, पूरे डाटा पे इंफॉर्मेशन जो वो कलेक्ट करके एनालिसिस करना थोड़ा भारी हो जाता है। मोर साइंटिफिक मेथड, जो census है वो क्या है, ट्रेडिशनल है, पुराना मेथड है, सैंपल जो वो नया मेथड है। क्लियर है? या फिर आप इसको यूं भी देखते हैं, कई बार आप घर के अंदर जब चाय बनाते हैं तो क्या चाय जब चेक करते हैं तो क्या पूरी चाय जो पी के चेक करते हैं क्या? नहीं, आपने चाय में से थोड़ा सा चाय का टुकड़ा लिया, मतलब थो, थोड़ी सी चाय ली और आपने चेक किया, शक्कर बराबर, चाय बराबर, इलायची बराबर, बढ़िया उबाल मारी हुई है, तो उस केस के अंदर हाँ हाँ के बस बढ़िया। समझ पा रहे हैं बात? आपने लिया इतना सा सैंपल और आपने पूरी पॉपुलेशन के बारे में अपना निर्णय बना लिया। क्लियर? तो ये मोर साइंटिफिक है। पुराने टाइम के अंदर जो है उसको ट्रेडिशनल मेथड कहा जाता है और इसको साइंटिफिक मेथड कहा जाता है। रोनाल्ड फिशर जो है उसने क्या किए थे, चार प्राइमरी एट्रीब्यूट बताए थे कि भाई अगर आप सैंपल इंक्वायरी कर रहे हैं तो ये चार उसके अंदर गुण होने चाहिए। रोनाल्ड फिशर के चार एट्रीब्यूट जो वो क्यों इतने इंपॉर्टेंट है कि सर आपने उसको अलग से लिखा है, उसका रीजन है कि रोनाल्ड फिशर जो है वो स्टेट्स की दुनिया में उनका बहुत बड़ा नाम है। आगे जब पढ़ेंगे और चैप्टर्स तो उसके अंदर जैसे जैसे पढ़ेंगे तब तब आपको पता चलेगा कि रोनाल्ड फिशर का जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत अच्छा है। तो उन्होंने कहा कि भाई देखो, एक तो एडेप्टेबिलिटी होनी चाहिए जो आपके सैंपल है उनकी, स्पीड होनी चाहिए मतलब आप आसानी से उसे कलेक्ट कर पाए वगैरह, इकोनॉमिक होना चाहिए, हर मामले में सस्ता होना चाहिए, इकोनॉमिक होना चाहिए इन टाइम के मामले में, इन मनी के मामले में, इन लेबर के मामले में, और साइंटिफिक नेचर के होने चाहिए।
ध्यान रख लीजिएगा। बाकी एक बार देखने लायक चीज़ है कि उन्होंने चार पॉइंट बताए थे तो वो आपको पता होना चाहिए। डीमेरिट्स क्या है, अब आप खुद ही सोचिए कि भाई आप 2000 स्टूडेंट की जगह 200 स्टूडेंट से डाटा कलेक्ट कर रहे हैं तो आपको 100% श्योरिटी तो नहीं मिलेगी, आपके डाटा अप्रोक्सीमेटेड रहेंगे। समझ पा रहे हैं बात? तो क्या लिखा है, लैक कंप्लीट करेक्टनेस, कंप्लीट आपको करेक्टनेस जो वो नहीं मिलेगी। नॉट सूटेबल इन हेट्रोजीनियस, अगर हेट्रोजीनियस डाटा है मतलब कि कुछ हाइट है, कुछ वेट है, कुछ इनकम है, तो उस केस के अंदर सैंपल नहीं ले सकते, क्योंकि सैंपल में मान लीजिए आपकी हाइट और वेट तो आ गए लेकिन इनकम नहीं आई, तो उस केस के अंदर आपकी स्टडी तो फेल हो जाएगी। क्लियर है? और biasness can destroy study. Biasness क्या होता है? पक्षपात। जैसे हर बड़े बेटे को हमेशा मन के अंदर ये रहता है कि उसके छोटे भाई का घर के अंदर ज़्यादा लाड प्यार होता है और मेरा कम होता है, या फिर हर लड़के को हमेशा मन के अंदर ये रहता है कि पिताजी उससे कम प्यार करते हैं और सिस्टर से ज़्यादा प्यार करते हैं, उनका ज़्यादा लाड रखते हैं, उनका ज़्यादा ध्यान रखते हैं और लड़के को बेचारे को पीटने में ही लगे रहते हैं। क्लियर? तो ये होता है क्या बायसनेस, पक्षपात। अब इसमें क्या होता है, जैसे सैंपल जब सेलेक्ट कर रहे थे तो जो इन्वेस्टिगेटर था, जो जांच पड़ताल कर रहा था, अगर उसके मन में कुछ पहले से मन में बायसनेस है, कुछ पक्षपात है, तो उस केस के अंदर वो सैंपल भी उसी तरीके से लेगा। समझ पा रहे हैं बात? जैसे एक इंडस्ट्री के वर्कर के ऊपर स्टडी करनी है, अब जो स्टडी करने वाला है वो चाहता है, वो उसके मन के अंदर ये है कि इंडस्ट्रियल वर्कर की जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो बहुत ही ख़राब है और बहुत ही गरीब है, तो वो सेलेक्ट भी कैसे करेगा, जो एकदम उन वर्कर में से जो गरीब वर्कर है उनको सेलेक्ट करके सैंपल रखेगा। किसी और इन्वेस्टिगेटर को लगता है कि नहीं यार इंडस्ट्रियल वर्कर की पोजीशन ठीक है, अच्छी खासी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो वो थोड़े ढंग के ढंग के वर्कर को सेलेक्ट करके उनके ऊपर स्टडी कर लेगा। Specific knowledge required, specific knowledge दो केस के अंदर हो गई यहाँ पर। पहले तो सैंपल किस तरीके से लें, सबसे बड़ी तो ये आपको एडिशनल नॉलेज चाहिए, सैंपल किस किस तरीके से हो सकते हैं, इस पर्टिकुलर केस के अंदर किस तरीके से सैंपल लेना ज़्यादा सही रहेगा। सूटेबल, ये कहाँ सूटेबल होते हैं, जहाँ वाइड एरिया है और लेस एक्यूरेसी रिक्वायर्ड, बहुत बड़ा एरिया है तो वहाँ पर आप census इंक्वायरी नहीं कर सकते, तो आप सैंपल इंक्वायरी कर लीजिए, या इन्फानाइट यूनिवर्स है तो उस केस के अंदर सैंपल पे जाना पड़ेगा। डेंजर ऑफ लूजिंग यूनिवर्स, अगर ऐसा है कि पूरे यूनिवर्स को जांचने बैठे तो यूनिवर्स ही खत्म हो जाएगा। जैसे अपन कह रहे थे कि पूरे बॉडी के ब्लड को अगर जांचने बैठ गए तो उस केस के अंदर हो सकता है कि बॉडी में से पूरा ब्लड निकाल के लैब में डाला, जांच किया और हम लैब ने कहा ओके कोई दिक्कत नहीं है, अब वापस डाल दो, तब तक आदमी जो वो निपट लिया। तो अगर ऐसी सिचुएशन है तो उस केस के अंदर भी दिक्कत हो सकती है। Where census enumeration is impossible, या फिर census एनुमरेशन इतना बड़ा है कि उसे पूरा चेक कर पाना इम्पॉसिबल है।
In study of social economic और बिजनेस प्रॉब्लम, क्योंकि इसके अंदर भी एरिया बड़ा होता है तो यहाँ पर भी ज़्यादातर जो वो सैंपल ही होता है और होमोजीनियस डाटा है, तो उसके इसके अंदर आपके लिए सैंपल स्टडी जो वो एक अच्छा ऑप्शन आपके पास रहेगा। उम्मीद कर रहा हूँ कि यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। डिफरेंस बिटवीन, और थोड़ा कमेंट के जरिए बताएं कि कैसा समझ आ रहा है, नहीं आ रहा है, जो भी है आपको अपना रिव्यू जरूर दें। Difference between census and sampling method, कि census और sampling मेथड के अंदर फर्क क्या है। सीधी सी बात आपको समझ आ रहा है कि भाई census के अंदर आप क्योंकि पूरी जांच कर रहे हैं तो आपको डिटेल मिलता है, यहाँ पर क्योंकि थोड़ा सा पार्ट जांच रहे हैं तो उसके अंदर इन डेप्थ जो वो इंफॉर्मेशन मिलती है। census में क्योंकि पूरा जांच कर रहे हैं तो आपको बायसनेस की तो कोई दिक्कत ही नहीं बची। यहाँ पर बायसनेस की दिक्कत हो सकती है कि आपने जो सैंपल लिया उसमें बायसनेस हो सकता है। sampling एरर का तो उधर चिंता ही नहीं रहेगी अगर कंप्लीट जांच रहे हैं। यहाँ पर sampling एरर का भी दिक्कत रह सकता है कि आपने जो सैंपल लिया उसकी वजह से गलत होगा। काफ़ी सारे हो सकते हैं, जैसे नेचर ऑफ इन्वेस्टिगेशन। अगर आपका नेचर ऑफ इन्वेस्टिगेशन ऐसा है जिसमें हाई एक्यूरेसी चाहिए तो आप कहाँ जाइए, census के अंदर। आपका एरिया बड़ा है, एक्यूरेसी थोड़ी बहुत इधर उधर होगी तो भी चलेगी, सैंपल पे चले जाइए। टाइम पैसा दबा के पड़ा है, टाइम भी दबा के पड़ा है, मजदूर भी बहुत सारे हैं, पूरा कीजिए। अगर सब थोड़े थोड़े हैं तो सैंपल पे चले जाइए। स्कोप एंड एक्यूरेसी, कैसी एक्यूरेसी चाहिए उसके ऊपर डिपेंड करेगा। नेचर ऑफ यूनिट होमोजीनियस है तो उसके इसके अंदर आप सैंपल ले लीजिए, हेट्रोजीनियस है तो आप census इंक्वायरी पे जाइए। सूटेबिलिटी कौन सी सर अपन ऊपर देखिए कौन कौन सी जगह पे census जो वो सूटेबल होता है और कौन कौन सी जगह पे, जैसे इन्फानाइट है तो उस केस के अंदर आपको सैंपल जो है वो सूटेबल होता है। क्लियर है, जहाँ पर बहुत कम से है पॉपुलेशन बहुत कम है तो उस केस के अंदर आप census पे चले जाइए। साइंटिफिक बेसिस बेसिस census जो वो ट्रेडिशनल के अंदर आता है और सैंपल जो है वो न्यू एंड साइंटिफिक के अंदर आता है। क्लियर। एसेंशियल ऑफ sampling, अब जो आप सैंपल ले रहे हैं उस सैंपल के अंदर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो रिप्रेजेंटेटिवनेस। आपने 2000 स्टूडेंट की मंथली इनकम पे आप स्टडी कर रहे थे, उसमें से जो 200 स्टूडेंट आपने सेलेक्ट किए वो हाई इनकम वाले सेलेक्ट कर लिए और उसके हिसाब से आपने कहा कि मंथली इनकम हर स्टूडेंट की जो पॉकेट मनी 1 लाख रुपए, जबकि ऐसा नहीं है। तो आपके क्या होने चाहिए, जो पॉपुलेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स है वो एक आपके सैंपल के अंदर होने चाहिए। आपका सैंपल जो है वो उस पॉपुलेशन को क्या करना चाहिए, रिप्रेजेंट करना चाहिए। क्लियर है। दूसरा क्या होता है, इंडिपेंडेंस इन सिलेक्शन, कि भाई <clears throat> sampling जब आप कर रहे हैं sampling जब आप कर रहे हैं तो उस केस के अंदर क्या होता है, कई बार यूनिट्स जो होती है वो कैसी होती है, डिपेंडेंट होती है, और कई बार क्या होती है, इंडिपेंडेंट। जैसे आप कपल के बारे में इंक्वायरी कर रहे हैं, क्लियर है, तो उस केस के अंदर मान लीजिए आपने किसी एक मेल को जो वो सेलेक्ट किया, तो सीधी सी बात है उसके फीमेल को भी सेलेक्ट करना होगा, तो ये क्या हो गई, डिपेंडेंस। समझ पा रहे हैं बात, एक डाटा जो है उसके ऊपर दूसरा डाटा जो वो डिपेंडेंट है। दूसरा जस्ट इसके ऑपोजिट कि सारे के सारे ऐसे ही है, बैचलर ही है और उनके ऊपर स्टडी कर रहे हैं, तो आप किसी भी को सेलेक्ट करें कोई फर्क नहीं पड़ता। जहाँ पर एक का सिलेक्शन होने पर दूसरी यूनिट का सिलेक्शन उसके ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है, तो उस केस के अंदर हम क्या कहते हैं, डिपेंडेंट। तो डिपेंडेंट अगर है तो उस केस के अंदर तो आपको क्या करना होगा, पूरे को ही जांच करनी होगी। समझ पा रहे हो? फिर तो आप सैंपल कैसे लेंगे, क्योंकि एक को लोगे तो उसके हिसाब से दूसरा उसको लेना पड़ेगा, तब तो फिर सैंपल आपका फिक्स होने लगेगा। फिर दूसरे के हिसाब से तीसरे को लेना पड़ेगा, तब तो फिर आपके सैंपल का कोई मतलब ही नहीं रहा। लेकिन इंडिपेंडेंट है, ऐसा कोई नहीं है, आप चाहे जिसको सेलेक्ट करें आपको कोई तरीके की दिक्कत नहीं है, तो उस केस के अंदर आप क्या कर सकते हैं, सैंपल ले सकते हैं। तो sampling जो है वो कब ले सकते हैं, इंडिपेंडेंट सिलेक्शन। अगर सिलेक्शन के अंदर इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंस है तो कर सकते हैं। और होमोजेनिटी इन टू और मोर सैंपल्स, ये समझिएगा, एक पॉपुलेशन से एक सैंपल लिया, ये पॉपुलेशन है 2000 स्टूडेंट है, इसमें से आपने एक सैंपल लिया 200 स्टूडेंट का, और आपने इसके हिसाब से कहा कि मंथली इनकम जो है वो 6000 रुपीज़ है। आपने एक और सैंपल लिया 200 का, तो उसके भी अप्रोक्सीमेटली क्या आने चाहिए मंथली इनकम, उसके हिसाब से भी क्या आने चाहिए, 6000। अब यहाँ तो आ रहे हैं 60,000 रुपये, यहाँ आ रहे हैं 60,000, तो फिर आपके क्या कहाँ का आपके सैंपल हो गए, समझ पा रहे हो? तो सैंपल ऐसे होने चाहिए जिनके अंदर अगर दो सैंपल लें या दो से ज़्यादा सैंपल लें तो उनके अंदर होमोजेनिटी, एक रूपता, यूनिफॉर्मिटी दिखनी चाहिए। और एडुकेशन, सैंपल इतना छोटा भी नहीं हो जाना चाहिए कि 2000 स्टूडेंट हैं उनके ऊपर स्टडी करनी है। मान लीजिए आपने क्या किया, 2000 स्टूडेंट है, इनके ऊपर उनसे डाटा कलेक्ट करना और इनकी एवरेज इनकम पता करनी। आपने क्या किया, 2000 में से दो स्टूडेंट सेलेक्ट किया, आपने कहा ये मेरा सैंपल, इन दोनों से पूछा बता कितनी इनकम, इसने कहा 10,000, दूसरे से पूछा कितना 20,000, उसने दोनों का एवरेज निकाला 15,000 इनकी मंथली इनकम। तो सैंपल इतना छोटा भी नहीं होना चाहिए, समझ पा रहे हैं बात। ऑब्जेक्ट ऑफ sampling, सैंपल क्यों लिए जाते हैं? पहली बात तो उस वजह से लिए जाते हैं कि हम अगर कंप्लीट जो है उसका स्टडी नहीं कर पाते तो उस केस के अंदर हमें सैंपल लेना पड़ता है। To obtain information about universe, अब पूरे 2000 स्टूडेंट के बारे में हमें जानना है तो हमें सैंपल लिया और उसके हिसाब से स्टडी करके हम उनके बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं। To estimate estimate parameters of universe, universe का मीन क्या होगा, यूनिवर्स का स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगा, वो जानने के लिए हम क्या करते हैं, सैंपल लेते हैं, सैंपल का मीन निकालते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते हैं, फिर अप्रोक्सीमेशन करते हैं कि भाई कितना होगा यूनिवर्स का।
उसके अंदर एरर जो होते हैं उनको हम कंसिडर करते हैं भाई कितना एरर हो सकता है, उसको कंसिडर करके हम ऐसा हंड्रेड परसेंट नहीं बताते, हम यूँ बता सकते हैं कि भाई एट्टी फाइव टू नाइन्टी हो सकता है, हंड्रेड परसेंट भी बताएं, लेकिन हंड्रेड परसेंट बताने से ज़्यादा जैसे एट्टी फाइव टू नाइन्टी के बीच में हो गया, ऐसा कुछ बताते हैं। टेस्टिंग ऑफ रिलायबिलिटी, अब हमने क्या किया, जैसे सैंपल लिया, सैंपल के हिसाब से मीन निकाला, स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला। अब हमें लग रहा है कि यार ये सही है या नहीं है, तो हमने क्या किया, एक और सैंपल लिया और उसके बाद में हमने पता किया कि भाई सही है या नहीं है। या फिर testing correctness of census investigation, आपने census इन्वेस्टिगेशन किया, पूरे भारत की जनसंख्या जो वो गिनी और उनकी एवरेज इनकम जो वो पता की। क्लियर है। अब आपकी स्टडी जो वो सही है या नहीं है वो चेक करना है तो कैसे करेंगे? आपने क्या किया, एक छोटा सा इलाका लिया, वहाँ मतलब उसको एज ए सैंपल लिया और उसके डाटा कलेक्ट किए और उनका एवरेज निकाला। आपने देखा कि इससे मिलता जुलता है तो आपने कहा कि अच्छा census इन्वेस्टिगेशन जो वो सही है एक तरीके से। क्लियर है। प्रिसिशन ऑफ sampling, सैंपल जो वो अच्छा कब होगा, शुद्ध कब होगा, तो उसके लिए क्या होता है, when the range of limits are more degree of reliability is more, when it is less the degree of reliability is less. समझिएगा, जैसे आपको कहा गया 16 ओवर चल रहा है और स्कोर जो है वो हो चुका है 163। आपसे पूछा गया कि भाई 20 ओवर में कितने रन बनेंगे, 20 ओवर में कितने रन बनेंगे। आपसे पूछा गया कि सिंगल डिजिट में बताना, आपने कहा कि 200 बताया, 200। आपको कहा कि नहीं तुम एक काम करो 5 के रेंज में बता दो, आपने कहा कि 198 टू 203। उन्होंने पूछा कि नहीं 10 के रेंज में बता दो, आपने कहा कि 195 टू 205। आपको कहा कि नहीं अब 20 के रेंज में बता दो, आपने कहा कि 190 टू 210। सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी किस में होगी इनमें से, तो आपको पता है क्योंकि ये ज़्यादा रेंज कवर करता है तो सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी इसमें है। इससे कम रेंज ये कवर करता है तो इसमें एक्यूरेसी इससे कम होगी, ये इसमें और कम होगी और इसमें और कम होगी। क्लियर। अच्छे खासे सटोरिया तो हो सकता है कि आपका 200 वाला तुक्का भी सही बैठ जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। सैंपल जो है वो अच्छा है, रिलायबल है, ये बहुत सारी बातों पे डिपेंड करता है। जैसे मेथड ऑफ sampling, सैंपल आपने कैसे लिए, अगर जस्ट इससे आगे वाला टॉपिक है कि सैंपल जो वो किस तरीके से लिए जा सकते हैं। एक तो होता है रैंडम जिसमें हर किसी यूनिट के सेलेक्ट होने के चांस बराबर है। एक क्या होता है कि जो इन्वेस्टिगेटर है वो खुद से जो है वो ले रहा है तो उस केस के अंदर बायसनेस आने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। तो आपने सैंपल किस लिए किस तरीके से लिए ये डिपेंड करता है। मेथड ऑफ कैलकुलेशन, आपने कैलकुलेशन किस तरीके से किए, कैलकुलेशन कहीं गड़बड़ वगैरह तो नहीं कर दी है, इस पर डिपेंड करता है। और साइज ऑफ सैंपल, साइज बहुत छोटा हो गया तो उस केस के अंदर आप क्या कर देंगे, आपका एरर होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। क्लियर है। इनर्शिया ऑफ लार्ज नंबर करके हमने एक पढ़ा भी था शुरुआत के अंदर कि जैसे जैसे सैंपल साइज बढ़ेगी वैसे वैसे हम क्या करेंगे, सैंपल के कैरेक्टरिस्टिक्स और पॉपुलेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स नज़दीक आते जाएंगे। जैसे 2000 स्टूडेंट को अगर हम पूरा स्टडी करते हैं और मंथली इनकम 6000 आती, अगर हमने 200 स्टूडेंट की स्टडी करके हमने जो डाटा निकाला उसकी जगह हम 400 स्टूडेंट के डाटा निकालेंगे तो वो ज़्यादा क्लियर होंगे, और उसकी जगह 1000 पे अगर जांच करेंगे तो और ज़्यादा क्लियर होंगे, अगर 1500 पे जांच करेंगे तो और ज़्यादा क्लियरिटी आएगी, और 2000 पूरे पे करेंगे तो पूरा एग्जैक्ट आपको रिपोर्ट मिलेगी। क्लियर। तो यहाँ तक अपन देखते हैं आज, और नेक्स्ट जो है वो अगले सेशन के अंदर मेथड ऑफ sampling करेंगे। इसमें थोड़े से सेशन ज़्यादा लग सकते हैं, मतलब दो या तीन भी लग सकते हैं। दो आगे वाले सेशन में कंप्लीट भी हो सकता है, हो सकता है कि एक सेशन और भी लगे। मोस्ट प्रोबेबली है कि तीन जो है वो सेशन लगेंगे। रीज़न ये है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वजह से इसको थोड़ा धीरे देखेंगे ताकि आगे जब हम बेस एक बार अच्छा हो जाएगा तो फिर उस केस के अंदर हम आगे जो वो थोड़ी स्पीड बना सकते हैं। क्लियर है। शुरुआत के अंदर अगर मैंने यहाँ आपको थोड़ा सा जैसे कोई वर्ड जो है वो उसको उसमें टाइम ले रहा हूँ, उसका कारण ये है कि जैसे आगे फिर मेरे को होमोजेनियस जब मैं बोलूँगा तो उसमें मेरे को समझाने की ज़रूरत ना पड़े, हेट्रोजीनियस बोलूँ तो मेरे को समझाने की ज़रूरत ना पड़े, स्टेटिस्टिक्स बोल रहा हूँ तो समझाने की ज़रूरत ना पड़े कि सैंपल का मीन है या सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन है। अगर मैं पैरामीटर बोल रहा हूँ तो मुझे ये समझाने की ज़रूरत ना पड़े कि यूनिवर्स का मीन या यूनिवर्स का स्टैंडर्ड डेविएशन है। क्लियर है। सेशन कैसे लग रहे हैं, आपको समझ आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, इसके बारे में अपनी जो राय है वो ज़रूर देवें। बहुत बहुत धन्यवाद। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।